आप यहां पर देख सकते हैं मैंने Microsoft Word को ओपन किया है और यहां मैं आपको दिखाने जा रहा हूं इस तरह से spelling and grammar option का हम यहां पर मुझे एक sentence type करना होगा आप यहां पर type कर लेता हूं इस केस आप देखिए बच्चों मैंने computer की spelling में पी यहां पर मिसिंग किया है यहां पर यह को गया एक sentence अब देखिए इसने क्या किया ओटोमाटिक करेक्ट कर दिया तो यह ओटोमाटिक भी चैक करता है लेकिन अभी हम इसको ऐसे ही रहने देते हैं कि अब देखिए यहां पर रेड लाइन आपके रेड लाइन कमीन है कि यहां पर इसमें बिस्टेक है यह शो करता है यहां पर इस पैरिंग इस्टेक अब हम यहां पर लेखते हैं इस एव वेरियस पार्ट्स अब देखिए जो है मैंने लिखाए यहां पर इसको डबल ब्लू लाइन आपको देखने को मिलती हैं तो इसके निये मैंने आपको बताया था कि हमें क्या करना होगा इसके निये हमें इसके निया देखिए हम जाएंगे यहां पर रीवीव टैप पर जाने के बाद में आप यहां देख सकते हैं स्पैलिंग एंड्राम आपको दिखाई दे रहा है आप इस पर मैंने क्लिक किया आप देखिए यहां लास्क में जो आपको देखेंगे लेफ्ट साइड में यहां पर के अंतर है यहां और देखें यहां हमें सब्सक्राइब करेंगे कौन सा हमें हमारे सब्सक्राइब करेंगे तो देखें कंप्यूटर की प्रॉसेसर होता है इन सब्सक्राइब होता है तो यहां पर हमारे यह वर्ड करेंगे क्लिक करेंगे क्या होगा बच्चों देखिए जो हमारा यह वर्ड है यह लिखा हुआ है कम्यूटर इस जगह पर यह अपने आप चैंज है अब देख सकते हैं यह वर्ड है कम्यूटर इसकी जगह निखा हुआ रहा है अब यह अपने आप करेक्ट हो गया है अब हम देखेंगे इसके बाद में हमारा यह जो स्पैनिंग मिस्टेक है आप आप स्टीश हो गया है हमारे यहां पर वह है हम जैसे ही सपर क्लिक करेंगे अपने आप इसे वी करेक्ट कर चाहिए यहां पर हैज हो गया है, computer की spelling भी correct हो चुकी है, spelling and grammar check is complete, मैंने आपको बताया था, कुछ steps follow करने होंगे, वही steps हुने follow किये हैं, और अब हमें क्या करना हुगा, click on ok button, अब इस ok button पर हम click कर रहेंगे, लिए मैंने इस पर click कर दिया, अच्छा, इसमें मैंने एक बात और पता ही क्या आपको, कि अगर मान लीजिए हमने कोई word इसमें type किया हुगा है, और यह suggest कर रहा है हुटे change करने के लिए, हमें नहीं करना है मान लीजिए, हमें वही रखना है, मान लीजिए has की जगे है हम, वैसे तो has ही आएगा, लेकिन अगर हम have रखना चाहती है, इस ते गएपर तो यहां पर इस line को खटाने के लिए, हमें क्या करना होगा, preview tab में जा करके, और यहां पर हम ignore once, यहां एक option दिखा है, ignore once, इस पर click कर देंगे, तो यह ignore आप देखिए, complete, यह इसको यानि कि कैसा अपने wrong word लिखा या right, इसने यह बोल दिया कि आपका as it is word हमने लिखा रहे ने लिए, यह तो हो गया, इस तरह से, अच्छा, अब मैंने आपको बताया था, जैसे कि इसको हम फिर से click कर लेते हैं, यहां से, यहां से देखिए, आ रही है, इस पर मैं right click करूंगा, contest menu अपन होगे, यहां है, इस पर मैं click करूंगा, automatic, यहां पर correct हो, clear हैं सभी को, अब हम बात करते हैं, थीजर्स के बारे में, यहां ने थीजर्स पताया, यहां के बारे में जैसे अगर हम बात करें, तो यहां पर हमारे पास है computer word, यहां grammar की बरावन में ही आपको देखने हो मिलता है, जीजर्स, पर हमने click किया, अब यहां आप देख सकते हैं, कि computer से related बहुत आरे word की list आपके सामने आदे, ऐसा ही है, अब देखिए, जैसे अगर मैं जो आपको शोग करना है, यहां drop down arrow आपको दिख रहा है, इस drop down arrow पर हम click करें तो देखिए, अब यह computer की जगा है, रिप्लेस हो गया है, क्या आगया है, अपर लिखा हुआ, laptop, okay students, clear है thesis, thesis कमीन होता है, कि किसी word को हमने select किया, और उसके related, जो synonyms होते हैं, उसकी list हमारे सामने आजाए, clear है, yes sir, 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 yes, sir, yes, sir, yes, sir, yes, sir, yes, sir, yes, sir चेक और इसकी बाद में थीजरस, तो यह समझ लिया हुआ, अभी एक सेक्ट सुन लीजी करीप, अभी बीच में नहीं, तो मैं यहाँ पर जो आपको यह शो कर रहा हूँ, यह आपने अच्छे से इसको